पिछले 10 दिनों से पूरे देश में जो नया कृषि बिल कानून बना है उसे लेकर काफी ज्यादा हो हल्ला मचाया जा रहा है। कल 8 तारीख था और भारत बंद का आह्वान किया गया था तमाम विपक्षी पार्टियों के द्वारा। हम भी लगातार इस पूरे मूवमेंट को कवर कर रहे हैं और कल पटना के डाकबंगला चौराहा पर मैंने एक स्टोरी की थी HS BIHAR पर ही, जिसमें मैंने कुछ लोगों से जो उस धरना प्रदर्शन में आए थे सम्मिलित होने, उनसे ये सवाल किया कि आखिरकार उनका विरोध किस बात को लेकर है। वे सभी के द्वारा कोई उत्तर नहीं दिया गया। वे सब राजद के कार्यकर्ता थे और उनका कहना था कि हमारे नेता ने हमें बुलाया है इसलिए हम यहाँ पर आए हैं। तो आखिरकार क्या है ये कृषि बिल जिसे लेकर पूरे देश में विपक्षी पार्टियों के द्वारा इतना हो हल्ला मचाया जा रहा है, उसी पर हम चर्चा करेंगे। तीन नए बिल लाए गए थे लोकसभा में, लॉकडाउन का पीरियड चल रहा था उस समय, जून का महीना था, और उसे पास कराकर फिर राज्यसभा से पास कराकर और राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद इसे कानून बना दिया गया। कुल तीन विधेयक थे जो अब कानून बन चुके हैं, उस पर हम चर्चा करेंगे। मेरा नाम उदीप तारन है और मेरे साथ आदेश पुरी इस चर्चा में मौजूद हैं। क्या है वो तीन कानून जिसे लेकर पंजाब का जो क्षेत्र है खास करके उनके द्वारा बहुत ज्यादा ही धरना और प्रदर्शन किया जा रहा है। तीन विधेयक, पहला विधेयक का अगर हम जिक्र करें तो वो कहता है the farmers produce trade and commerce promotion and facilitation ordinance 2020। ये हिंदी में अगर हम समझें तो कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन और संलग्न विधेयक बिल। दूसरा बिल जो था वो था the farmer empowerment and protection agreement on price assurance and farm service ordinance 2020। Hindi में इसे, इसे अगर हम समझें तो कृषक सशक्तिकरण व संरक्षण कीमत आश्वासन कृषि सेवा करार विधेयक। और तीसरा जो है वो है the essential commodities amendment ordinance 2020, जो कहता है आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम। इन तीनों बिलों पर हम चर्चा करेंगे। शुरुआत करेंगे पहले बिल पर जो अब कानून बन चुका है, जिसे लागू पूरे देश में कर दिया गया है। <clears throat> पहला बिल हमें कहता है कि राज्य से बाहर जाकर जो किसान हैं, जो धान, धान और अनाज उपजा रहे हैं, वो किस, वो किसान राज्य से बाहर जाकर देश के किसी भी हिस्से में अपना धान और अनाज बेच सकते हैं। अगर इस पर हम टैक्स की बात करें जो पूर्व में लग रहा था और अब नहीं लगेगा तो वो साढ़े आठ प्रतिशत है। यानी कि अगर आप किसान हैं और आप खेती कर रहे हैं और आप अपने धान को बेचने अगर बिहार से झारखंड, उत्तर प्रदेश या देश के किसी भी अन्य राज्य में जाते हैं तो आपको साढ़े आठ प्रतिशत केंद्र सरकार को टैक्स भरना पड़ता था, जो कि एक बड़ी रकम होती थी। उससे अब किसानों को निजात दिला दिया गया है। एक भारत एक बाजार का जिक्र नरेंद्र मोदी ने पार्लियामेंट में भी किया था। यह पहला नियम बिल था जिसे कानून बनाया गया। आखिरकार इससे क्या दिक्कत हो सकती है किसी किसान को, आदेश पुरी बताएंगे हमको।
देखिए, ये कानून जो है आपको बता दूं उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में जो है वो कृषि क्रांति लाया गया देश में।
हरित क्रांति जी।
हाँ, वो हरित क्रांति के नाम से फेमस है। और ये जो मार्केटिंग के स्तर पे है, जहाँ पर ये पता चलता था, हमेशा हम सुनते भी थे कि जो कृषि उत्पाद है वो किसान जो है उनका जो सही मूल्य है वो नहीं मिल पाता है, क्योंकि जितना भी मंडी है उन मंडियों पर अधिकार हो चुका था जो बिचौलिए होते हैं उनका, और उन्हें बड़े-बड़े कॉरपोरेट और राजनीतिक घरानों का संरक्षण मिलता था, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा बिजनेस हुआ करता था। और यही कारण है कि, और इसमें सबसे बड़ी एक अनिवार्यता ये थी कि अगर जिस क्षेत्र के आप किसान हैं उसी क्षेत्र के मंडी में आप बेच सकते हैं, दूसरे जगह आप नहीं बेच सकते हैं। तो
नहीं बेच सकते थे, पर उस पर साढ़े आठ प्रतिशत का टैक्स लग रहा था।
स्टेट से बाहर जाने पर साढ़े आठ परसेंट का टैक्स लगता था।
जी।
और दूसरी बात यह है कि वहाँ पर आपको जो किसान जो होता है उसको ट्रांसपोर्टेशन का भी बहुत ज़्यादा खर्च आता है, तो इसलिए छोटे किसान वहाँ पर दूर नहीं जा सकते हैं।
जी।
बड़े किसान एक स्टेट से दूसरे स्टेट में जा सकते हैं। और छोटे किसानों के पास प्रॉब्लम क्या होता है कि वहाँ पर बिचौलिए ऐसे साठ-गांठ करते हैं कि वो उनका खरीद जो है सरकार उस समय नहीं कर पाती है, और वो कम दाम पर चूँकि फसल बेच के उन्हें पैसों की ज़रूरत होती है तो वो कम मूल्य पर ही खरीदते हैं और उसी को वो एमएसपी के रेट पे बेचते हैं।
जी।
वो समझिए कि केवल बस उनसे खरीदना है, कम पैसा देना और ज़्यादा पैसा बेचना है। तो ये तो एक बहुत क्रांतिकारी कदम है जो शुरू से हम लोग, जहाँ तक कि पढ़ाई में भी हम लोग देखते थे, सुनते थे, पढ़ते थे ऐसा कि कृषि जो है वो उसके किसानों की स्थिति खराब होने में एक सबसे बड़ा उसमें मध्यस्थों की भूमिका होती थी, जो बिचौलियों की भूमिका होती थी, जो साहूकार होते थे, जो कि कृषि कार्य करते समय और फिर से जो उपज तैयार होने के बाद वो एक ऐसा मिडिल मैन हुआ करता था जो कि मुनाफा का ज़्यादा से ज़्यादा हिस्सा ले जाता था, और किसी कृषि जो है वो एक तरह से नो प्रॉफिट नो लॉस वाला ही बिजनेस हो जाता था।
जी, जितना लागत उतना ही कमाते थे।
हाँ, उतना ही कमा लेते थे आप। तो ये जो है एक काफ़ी अच्छा एक इनिशिएटिव लिया गया है और इससे जो होगा कि सामुदायिकता के भावना से अगर कोई ये करे तो 10-15 किसान जो है मिलके वो दूसरे स्टेट में ही बेच सकते हैं।
जी बिल्कुल।
अगर हमेशा जो रोना रोना होता है कि यहाँ पर अभी कोई खरीदने वाला, और मैं आपको बता दूं कि अगर मध्यस्थों को कमज़ोर कर दिया जाएगा, सारे मंडी अपना सुचारू काम करना शुरू कर देंगे, क्योंकि उन्हीं के द्वारा प्रॉब्लम क्रिएट किया जाता है कि किसान जो है कि उलझन में अपने आप को न डाल के वो कम दाम पर बेच के चले जाएं। और सब बहुत ही ये क्रांतिकारी और देश के लिए, किसानों के लिए ये अच्छा बिल है। ये पहला जो आपने बताया कि साढ़े आठ परसेंट का जो टैक्स लगता था वो अब नहीं लगेगा।
नहीं लगेगा। चलिए, तो ये पहले विधेयक का हमने जिक्र किया। अब अगर दूसरे विधेयक का हम बात करें जिसे कहते हैं the farmers empowerment and protection agreement on price assurance and farm service ordinance 2020। ये बिल कहता है कि धान को बोने से पहले कोई भी जो अनाज बोया जाता है उसके पहले ही जो किसान होंगे वे फ्री है, कॉरपोरेट या सरकार वो किसे वो धान बेचेंगे इसके लिए वो खुद तय करेंगे। कीमत उन्हें जहां से अच्छा मिल जाएगा वहीं पर वो अपना अग्रीमेंट कर देंगे। जैसे अगर 500 बीघा खेत है तो उसमें मान लीजिए 50 या 100 किसान अगर इन्वॉल्व हैं तो वे सभी सामूहिक रूप से किसी कॉर्पोरेट हाउस से अपना डील धान को बोने से पहले ही कर लेंगे। ये तो अच्छा कानून है आदेश जी।
देखिए, ये जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि किस जो भारतीय कृषि को जो है कॉरपोरेट के हवाले कर दिया जाएगा, देखिए वैसा कुछ नहीं किया गया है। ज़मीन को कॉरपोरेट से एकदम अलग रखा गया है। मालिकाना जो हक है वो किसानों के ही हाथ में रहेगा। हाँ, फसल को लेकर आप जो हैं वो पहले से आप कर सकते हैं। देखिए, सबसे बड़ा होता है कि अगर फसल आपका खेत में आप कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं उनसे और वहाँ पर आप उसी जो डिमांड है उस फसल को उपजाते हैं तो आपको पहले भी आपको पैसा मिल सकता है। देखिए, सबसे मैं भारतीय कृषि का मैं बात बता दूँ कि सबसे बड़ा प्रॉब्लम कब होता है कि जब फसल तैयार नहीं हुई रहती है और किसान को किसी चीज़ की ज़रूरत होती है, शादी ब्याह या इलाज खर्च, बच्चे की पढ़ाई लिखाई, इस सब ज़रूरत होती है, तो वो सूदखोरों के पास जाते हैं। जब वहाँ पर ऐसा उसका सूद ब्याज होता है जो कि वो कभी ख़त्म ही नहीं होता है, इतना लंबा चौड़ा होता है और इसका जो असर है वो आगे कृषि में के इन्वेस्टमेंट पे पड़ता है। और ये इन्वेस्टमेंट और ये जो इन्वेस्टमेंट घटते जाना और ब्याज की रकम जो है बढ़ते जाना, वो उनको दुष्चक्र में फंसा देता है कि अंत में उन्हें अपने कृषि कार्य को छोड़कर और दूसरा कुछ अपनाना पड़ता है। और यही सबसे बड़ा कारण है महाराष्ट्र के विदर्भ क्षेत्र में आत्महत्या करने का किसानों का। तो अगर कॉरपोरेट से अगर आप फसल लगा लेते हैं, कॉरपोरेट से कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं कि हाँ हमको इतना जो है इतना पैसे में इतना होगा, तो वो आपको पहले ही पैसा मिल सकता है। जैसे आपको बता दूं मैं, पश्चिमी चंपारण के कितने चीनी मिल हैं, वहाँ गन्ना आपके खेत में खड़ी है और आप वहाँ पर चीनी मिल से पहले भी भुगतान करा सकते हैं, वो इतना फैसिलिटी देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो उधर के देखिए पश्चिमी चंपारण किसानों की स्थिति अच्छी भी है। तो ये ऐसा नहीं है, देखिए भारत सरकार का प्रयास है, हाँ बहुत पहले से चल रहा है।
मतलब इसका एक इसका एक डेमो चल रहा है पश्चिमी चंपारण में। क्या होता है आदेश जी वहां पर?
वहाँ पे ये होता है कि जैसे कि नरकटियागंज चीनी मिल है, रामनगर चीनी मिल है, इन लोगों का साख इतना अच्छा है कि अगर आप पाँच एकड़ में गन्ना की खेती किए हैं तो अगर आपको ज़रूरत है पचास हज़ार रुपये की, तो आप बैंक आप मिल जो है आपको पहले भुगतान कर देगी।
अच्छा।
ये आपको ये नहीं है कि जब आप गन्ना पहुंचाएंगे चीनी मिल में उसके बाद आपका भुगतान किया जाएगा, उसके पहले ही भुगतान कर दिया जाएगा। तो वहाँ पर एक किसानों को एक बैकअप मिलता है कि बहुत बड़ा बैकअप है कि हमको भाई पैसे का जब ज़रूरत है हमको मिल जाएगा, या फिर हमको औने पौने दाम में नहीं बेचना पड़ेगा, पहले से रेट फिक्स होगा। फिर से वो है कि वहाँ पर कटाई करने के बाद उनको सब कुछ उनका ले जाना, पहले है कि मार्केटिंग में भी खर्च होता था, बाज़ार तक ले जाना, ट्रैक्टर का तेल भाड़ा ये सब देना, तो वो सब चीज़ है।
बिल्कुल।
तो ये जो है काफ़ी एक पॉजिटिव कदम है। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि जो भारत में जो है आपको बता दें कि वन थर्ड जितना भी एफसीआई या सरकार जो अनाज खरीदती है उसका बर्बाद हो जाता है। और बर्बाद होने का कारण यही है कि ऐसे समय में वो खरीदारी की जाती है जब उसकी ज़रूरत कम रहती है। जैसे जो ये।
जो आ, जो मिडिल मैन हुआ करते थे वो तो पहले खरीद लेते हैं और ऐसे समय में जब वो बेचते हैं या फिर निकालते हैं या फिर एफसीआई में भी उसका रख रखाव अच्छा नहीं होता है तो वन थर्ड जो है वो अनाज जो है वो बेकार चला जाता है।
हम्म।
तो सरकार, सुप्रीम कोर्ट ने इस पर आपको बता दूं, मिड डे मील जो प्रोग्राम जो है ये एफसीआई के सड़ते हुए अनाजों को लेकर ही शुरू किया था और सुप्रीम कोर्ट ने डांट लगाते हुए कहा था कि इससे गरीबों को या छात्रों को, जो गरीब छात्र हैं उनको खाना खिलाया जाए।
सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर कुछ कहा था।
उसी के बाद सरकार ने इसको चेंज करके लाया कि इससे हम मिड डे मील के रूप में चलाएंगे, जहां पर बच्चों को एक टाइम का खाना दिया जाएगा। तो अगर मैं कहूँ कि जो एक किसानों के साथ सुरक्षा, किसान को किसी का भी किसी भी तरह का सुरक्षा नहीं दिया गया है। खेत में फसल खड़ी रहती है, प्रकृति के हवाले रहती है, कभी बाढ़ आता है, कभी तूफान आता है, कभी ओला गिरता है, इसके कारण बर्बाद हो जाता है। लेकिन एक है कि अगर आप कॉरपोरेट को बेचते हैं, अगर इन केस कुछ प्रॉब्लम आता है, आपको सिंचाई में प्रॉब्लम आता है, पैसे नहीं है, कॉरपोरेट वाले भी आपको ध्यान देंगे, आपको उसमें ऐड देंगे, चाहे उनका भी ख्याल रहेगा कि मेरी फसल जिसका हम भुगतान कर चुके हैं, जिसके लिए हम पहले से अनुबंध कर चुके हैं, वो बर्बाद ना हो किसी कारण से, किसी खाद के कारण, फिर से सिंचाई के कारण या किसी बीमारी के कारण बर्बाद ना हो, तो वो उनको सहायता पहुंचाएंगे उस समय कि उनकी फसल बर्बाद ना हो। अच्छा ये है। और सबसे बड़ी बात जो भ्रम फैलाया जा रहा है कि ज़मीन के हवाले किया है, ज़मीन को किसी भी तरह से नहीं छुआ गया है, नहीं पट्टा ले सकते हैं, नहीं कॉन्ट्रैक्ट ज़मीन पर कर सकते हैं, केवल फसल पे कर सकते हैं।
केवल फसल पे कर सकते हैं। चलिए, मतलब किसानों को अब उनके खरीदार खोजने नहीं पड़ेंगे, वो धान को बोने से पहले ही उनके खरीदार जो है वो उपलब्ध रहेंगे। शाहाबाद की अगर हम बात करें, मैं खुद शाहाबाद क्षेत्र से आता हूं। अभी बक्सर में बहुत तूल पकड़े हुए था एक मामला, किसानों को इस बार अच्छी फसल हुई थी और उनके जो धान है वो बिक नहीं पा रहे थे, जिसे लेकर जो वहां के विधायक है, स्थानीय विधायक मुन्ना तिवारी, उन्होंने भी बिहार सरकार से आवाज लगाई थी कि जल्द से जल्द पैक्स के द्वारा इनके धान को खरीदा जाए। अब हम तीसरे विधेयक के ऊपर चलते हैं कि आखिरकार तीसरा विधेयक जो कानून बना है वो क्या कहता है। तीसरा विधेयक कहता है the essential commodities amendment ordinance 2020, यानी आवश्यक वस्तु संशोधन अधिनियम। जमाखोरी का जिक्र किया गया है इसमें। भारत की आजादी के बाद से जमाखोरों का एक बहुत बड़ा समूह रहा है जो अनाज, धान या फिर सरसों हुआ, तेलहन हुआ, इनको बहुत कम दामों में खरीद कर जमा कर देता है और जब इनका दाम बढ़ जाता है तो उसे बेचता है। किसान से अगर वो दस रुपए में खरीदता है तो बाजार पहुंचते पहुंचते उसकी कीमत पचास रुपए तक हो जाती है। चालीस रुपया यानी कि लगभग चार सौ गुने का परसेंट का मुनाफा जमाखोर खा लेता है। तो ऐसी स्थिति में जमाखोरों के ऊपर यह प्रहार है नरेंद्र मोदी सरकार की। साफ कहा गया है उनके द्वारा कि अब जमाखोरी नहीं होगी। किसी भी तरह का गोडाउन में धान या किसी भी जो स्टोर करने वाला आइटम्स होते हैं, प्याज हुआ, तेल हुआ, उन्हें अब स्टोर नहीं किया जाएगा, बल्कि किसान सीधा कॉरपोरेट को या फिर सरकार को, जहां उनकी इंटरेस्ट होगी, उसे वो बेच सकेंगे। जमाखोरी खत्म करने की बात कही जा रही है।
देखिए, मुझे इस समय रघुवंश प्रसाद सिंह का एक संसद में दिया दिया गया भाषण याद आता है कि देश में या दुनिया में कोई भी चीज़ का प्रोडक्शन होता है तो प्रोडक्शन करने वाले उसका रेट डिसाइड करते हैं, लेकिन केवल जो अनाज का मामला है उसको छोड़कर, आप गेहूं उपजाता है किसान, आटा का रेट वो तय नहीं करता है।
जी। हम्म।
चावल किसान उपजाता है लेकिन वो चावल का रेट नहीं तय करता है।
नहीं तय कर पाता।
उसी तरह गन्ना को लेकर है, अन्य सारी इसको लेकर है। एक मैसेज मेरे पास आया है जो मैं आपको बता दूं, थोड़ा बता दूं आपको।
जी।
इसमें दिया है कि सीधा सवाल करके दिया है, सबसे अधिक गेहूं कहाँ उगता है? उत्तर है पंजाब में।
जी।
सबसे अधिक गेहूं कौन खरीदता है? एफसीआई।
एफसीआई जी।
और एफसीआई किससे खरीदता है? तो बड़े बड़े आड़तियों से खरीदता है, जो मिडिल मैन होते हैं। और दे रहा है कि पंजाब की सबसे बड़ी आड़ती कंपनी कौन है? सुखविंदर एग्रो। उसकी मालिक कौन है? तो हरप्रीत बादल, जो हाँ इस्तीफा दिए हैं।
जो अभी इस्तीफा भी दी हैं अकाली शिरोमणि दल से।
हाँ, और सबसे अधिक गेहूं कहाँ सड़ता है? तो एफसीआई के गोदाम में। और सड़ा हुआ गेहूं कहाँ काम आता है? तो वो शराब बनाने के काम में आता है। और <laughs> और सड़ा हुआ गेहूं कौन बेचता है सबसे कम दाम पर? तो वो एफसीआई से बेचता है। और सबसे अधिक शराब की खपत कहाँ है? तो पंजाब में।
पंजाब।
तो ये देखिए, तो और हमेशा खाद्य प्रसंस्करण मंत्रालय जो है किसके पास रहता है? हरप्रीत बादल के पास रहता है। तो अपने आप में काफ़ी ये है। और पंजाब में ही केवल इसका विरोध हो रहा है, जबकि आपको बता दूं मैं कि तमिलनाडु हुआ, फिर से वेस्ट बंगाल हुआ, ये सब राज्य जो है इस बिल का इन्होंने स्वागत किया है।
जी।
पंजाब का, पंजाब में इस जो बिल को जो है इसको पॉलिटिकल रंग देने की कोशिश की जा रही है। कांग्रेस की सरकार है वहाँ पर, फिर से जो वहाँ पर जो नेता हैं उनके पर्सनल उसमें अपना इंटरेस्ट जुड़ा हुआ था, इस कारण से वो विरोधी हो गए। और
शरद पवार भी इसमें बहुत ज़्यादा बमके हुए हैं गुस्से में।
शरद पवार भी होंगे क्योंकि उनके भी हाथ में बहुत सारा चीनी मिल है और बहुत सारा वहाँ का जो कृषि से संबंधित जो विभाग है, कृषि मंत्री खुद रहे हैं और इसका फ़ायदा भी उठाए हुए हैं वो।
जी।
तो जिन जिन लोगों का स्वार्थ जुड़ा हुआ है, जो किसान कहने को हैं, किसान है नहीं बल्कि किसानों का हक मारते हैं, वही आज इसके विरोध में हैं। और जितने भी विपक्षी पार्टी है उनको किसानों से मतलब नहीं है। आप कल dak banglow chauraha पर आप गए होंगे, एक भी किसान को नहीं देखे होंगे।
जी।
वैसे चेहरे होंगे जो कि हर एक धरना प्रदर्शन के दौरान वो रहते हैं, चाहे वो दलितों का हो, चाहे वो सवर्णों का हो, चाहे वो किसानों का हो, चाहे वो छात्रों का हो, वही लोग रहते हैं।
जी।
और वैसे लोग जो हैं केवल सरकार को बदनाम करने का प्रयास कर रहे हैं, बल्कि ये नहीं बता रहे हैं कि इनको, इनका प्रयोग जो है किसानों को कैसे करना है ताकि देश के किसानों की स्थिति सुधर सके। और बिहार में, देश में जो है, चाहे बिहार में हम खासकर बात करें तो कृषि एक घाटे का सौदा होता है, कृषि लोग छोड़ना चाहते हैं, तो यहाँ पर इसको प्रमोट करना चाहिए। कृषि प्रधान हमारा राज्य है, 89% जनसंख्या यहाँ पर कृषि कार्य में जुटी हुई है, तो यहाँ पर बताना चाहिए।
कृषि पर ही आधारित।
अगर ऐसा कुछ कानून में रहता तो देखिए, कोई भी कानून है जब सबको इफेक्ट डालता है तो स्वतः एक आवाज़ निकलती है। जब आज़ादी से पहले जमींदारी प्रथा के द्वारा जो शोषण किया जाता था तो किसान खुद खड़े हो गए क्योंकि वो शोषित थे उस समय। और अभी जो ऐसा हो रहा है उससे उनको दिक्कत नहीं है, इनसे दिक्कत जो है ये जो मिडिल मैन है इनको दिक्कत है, उनके पास पैसा है, पहुंच है, और वही प्रेशर डाल रहे हैं ताकि सरकार जो है ये व्यवस्था बंद करे और पहले से उनका लूट चल रहा था वही चलते रहे। लेकिन ऐसा कुछ होने वाला नहीं है। देश के किसानों के हित में बनाया गया कानून है, क्रांतिकारी कदम है और इससे जो है यही प्रयास करने से देश में किसानों की आय जो 2022 तक नरेंद्र मोदी बोले हुए हैं कि दोगुना किया जाएगा, इसी प्रयास के तहत दोगुना हो सकता है और देश में कृषि जो है वो फायदे का व्यवसाय बन सकता है।
बन सकता है। तो एक सवाल तो लाजमी है कि आखिरकार पंजाब के लोग ही इतने आंदोलित क्यों हैं? देश में इतने राज्य हैं, तमिलनाडु है, उत्तर प्रदेश है, बिहार, झारखंड, मिजोरम, तमाम जो राज्य हैं, यहाँ के किसान आंदोलित क्यों नहीं है? हम भी इस मूवमेंट को लगातार कवर कर रहे हैं और किसान इसके खिलाफ आवाज बहुत कम उठाते दिख रहे हैं। सड़क पर वही नेता, वही कार्यकर्ता आपको मिलेंगे जो अन्य रैलियों में, अन्य धरना प्रदर्शन में मौजूद रहते हैं। तो सवाल उठना लाजमी है। हमने बड़े आसान शब्दों में यह प्रयास किया है आपको समझाने का कि कृषि बिल है क्या। तीन कानून बने हैं और तीनों हमने आपको बड़े विस्तार रूप से समझा दिया है। आपकी क्या प्रतिक्रिया है कृषि बिल पर, नरेंद्र मोदी पर और जो इसका लगातार विरोध हो रहा है, हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर पहुंचाइएगा। धन्यवाद।